कविता जी कविता दिक्षित बताया वह बहुत ही लाब डाई था और जैसे कि आपनी चर्चा में बताया कि अगर हमारी सिक्षा बहुत अच्छी होती है तो हमारे संस्कार भी बहुत अच्छे होते हैं और अगर हमारे सिक्षा बतने होता है तो हमारा जीवन वह काफी व्यवस्थित होता है और अगर अगर अनि इंडविट्मन हम ने misunderstand हैं को हम अपने परिवार को और some our probi stretches कर सकते हैं म THE सभुद्धिथ और सुक्तने इस चाहिए अपको ड़िए कर सकते हैं medical कोई चीजें जो है में पॉइंट समझ में आए तो वह बता सकते हैं यह तो ब्रॉड लेवल के उपर तो बहुत बड़ी ब्रॉड और व्रवियू टाइप बात है और लोग बताएं आप लोग सब टीचर्स हैं या टीचर्स का काम करने वाले हैं तो कुछ लोगों ने यह लिखा पहले दिन के उसमें अखिलेश अरगल जी ने जो बात रखी कि हम लोग को अपने स्टूडेंट्स को इस योग यह बनाना है कि वह सार्थक प्रशन पूछ पाएं क्यूरियोसिटी को अवेकन करना तो अगर हम में क्यूरियोसिटी अवेकन्ड है तब हम स्टूडेंट्स के साथ में यह काम को कर सकते हैं अगर हम में यह नहीं है तो हम भी हम फिर आगे जाकर के फिर वही देंगे जो हमारे पास है ना तो इसलिए अगर इस काम को करना है तो हम लोग को भी एक उधारन के रूप में उभरना होगा अभी तो बहुत बार बच्चे से पूछते हैं कि भी बताईए तो वह कहते हैं आपको क्या सुनना है बताएं हम वहीं बता देंगे आपको और लोग बताएं कोई आप आपने अपना हैंड रेस किया है बताएं कि अपने बताएंगे तो हम अपने बच्चों तक उसको ले जाएंगे तो आप थोड़ा संस्कार के बारे में बताएंगे इसलिए वह तो सुपे बात होई ओगी ना बच्चे ना पढ़ाई में लग जाए और प्रेम इसने से जो उसमें लग जाते तो उससे हड़या है तो ज्यादा बेटर रहेगा इसके लिए आप और अच्छे कोई से विशार बता सकते हैं तो कि तरहेगा पढ़ाई लिखाई जो है यह एक माद्यम है या यह अमारा लक्ष है पढ़ाई लिखाई एक तरफ आज कल तो बच्चे आज कलती जो जनेरेशन है और जो पंदेंस की जो सोच है उनने उसको ही लक्ष बना के रखा है तो जो लक्ष हम पढ़ाई का बना लेते तो हम यहां से भटक जाते हैं यहां हमारे संस्कार नहीं हो पाते हैं आजकल जो पढ़ाई पे जादा दुहां दे रहे हैं तो बच्चों पे जो संस्कार कुण जी बच्चों पे जो अच्छे स संसकार नहीं में देखने को मिल रहे हैं वह तो बात होई ही होगी कि जैसा शिक्षा संसकार मिलता है वैसा आचरन होता है आदमी के लिए कि जो शिक्षा संसकार है जैसा शिक्षा संसकार होता है वैसा आचरन होता है उसका तो अगर हम आचरन के लिए हम को शिकायत है तो इसका मतलब शिक्षा संसकार में कुछ मिसिंग हैं तो बच्चो बहर रिग्त नहीं मिल पा रहे आपको अces संसकार तो मिल रहा है। उन्हों को यह उदेश मिल रा है कि हमें क्या इंजट्र हमें कि आ डॉक्तर है वह बाहर hasn PCij यह संसकार तो मिल रहा है लेकिन उन लोग को जो आधर संवान बढ़ों से कैसे बोलना चाहिए किसा बेवार करना चाहिए गरोत नहीं कर पाते हैं तो मैं सोचती हूं कि हम जहां से सीथ के और जाएं और यह सुना तो ज़्यादा बेटर रहें कि बच्चे अच्छी तरह से ज और इंग्लिश के साथ सब्सकार भी भूने चाहिए वह तो ठीक बात है हम लोग सब पेरेंट्स है ना माता-पिता या पीचर है तो यह बच्चे की जिम्मेदारी है कि हमारी जिम्मेदारी है हमारी जिम्मेदारी है तो अगर बच्चे का आचरन के बारे में हमारे पास शिकायते हैं तो इसका मतलब हम अपने साही शिकायते कर रहे हैं हम अगर अच्छे होंगे तभी बच्चे ठीक हो पाएंगे अगर हमारा हालत ठीक नहीं है तो हम बच्चों को वह ही दे पाएंगे जो हमारी हालत है इतना सिंपल बात है तो हमको नंबर वन अपने को ठीक करना है यह तो बात हुई होगी ना कि जो प्रकृति है उसमें यह जो अवस्थाएं यह अलग अलग अवस्थाएं जो हैं कि यह जो पेड़ पौदी है जैसा उनका बीज होता है वैसा ही आचरन करते हैं ज़िव जन्तु है जो यह जानवर है न जैसा भी वन्च होता है वैसा ही आचरन करते हों कि मानव जो है वह शिक्षा संसकार अनुशंगी है जैसा शिक्षा संसकार उसको मिलता है वैसा ही आचरन करता हो तो अगर वह मानवी आचरन कर रहा है तो मानवी शिक्षा संसकार मिला होगा इसलिए मानवी लेकिन अगर अपनी आतरन कर रहा है तो अमानिषी शोषा मिला होका कि नहीं दो हमोँ को अपने शिक्षा संस्कार को मानुषी अस्कार बनाना है होलिस्टिक बनाना है इसमें हम को को ही मेनत करना पड़ेगा बहुत सारा बैक्ट को डिक करना पड़ेगा तो मेनत तो करना पड़ेगा बताइए श्रद्दा गुपता जी जी से जी बताइए ये कहना चाहती हूं जैसे आपने बताया कि अगर हमें मानुवियत तार वाविन से तरनी है तो हमें उस तरह से शिक्षा राने पड़ेगी मुल्य अधारिक तो कराण के जा अधारण हूं कि ऐगर हम संसकार एपक रोड़ेगे नहीं की अपने भीक्ती को बिकास का परियाए बन सकती है तो ही संसकार नहीं सिक्षा और हम मनुष्य १िनाष का का बन सकती साधसन पर अगे आतिक मूले नहीं तो वो बत्त हो जा रहे हैं और पही अगर संसकार युक्त शिक्षा है तो बहुत सारे लोग दूसरे गरहों को भी जिन्दा गाड़ लाएं और बहुत अच्छी राष्ट के साथ साथ पुरे विश्व का कल्यान कर रहे हैं तो वह तो दिखता है और लेकिन हमको समाज का डिरेक्शन एक तरह से हम लोग सब उसके उपर बात कर सकते हैं और अगर हमारे में सास हो तो हम अपने आचरन के उपर भी बात कर सकते हैं फिर लेकिन ज्यादा सास चाहिए होगा उसके लिए और उसको ठीक करना जो है वह हमारा हुमवक है हमारा काम है और अगर हम उसको कर पाते हैं तो हमारे बच्चों के लिए बहुत उपकारी रहेगा वह और उसको अगर हम फोस्पॉन करते हैं तो उतना फोस्पॉन हो जाएगा तो अगर जो भी काम आप करते हैं एजर टीचर जो भी काम आप करते हैं एक तो वह सौ गुना मुल्टिप्लाइए होता है कि और वह कि दस साल से लेकर करके कम से कम में भी सौ साल तक चलता है तो आजकल इतने भी प्रॉब्लम्स हम लोग देख रहे हैं कि करप्शन है और यह हो है तो उसमें यह जो शिक्षा संस्कार का ना होना था उसका में कारण तो वही है कि ऐसा प्रस्ताव है आप देख लीजिए ठीक है कि नहीं और आगे क्या करना है वह आप और हमारे हाथ में है ना तो अगर हम लोग मेनत कर लेते हैं तो चीजे एक जो दिशा में जा रही हैं वहां से ठीक हो सकती है लेकिन अगर हम लोग मेनत नहीं करते हैं तो जैसे चल रही है वैसे उसी दिशा में चलती रहेंगी तो अबसर भी है अपने पास में अपने पास में पुजीशन भी है अपने पास में वस्तु भी है अपने पास में प्रॉसेस भी है तो उसके उपर हमको अमल करना है हमको चलना है उसको कर लेंगे तो आगे चीजें एक तरफ बढ़ेंगी यह समझ में आ रहा है श्रद्दा गुपता जी और आप सभी लोग इसको कर सकते हो जी सर्दुकु सही आपने बोला बस ये मूल आधार तो यही है कि सथ सिफ शिच्छा नहीं संसकार के साथ हम शिच्छा बहुत अच्छे से प्रेड़ना बनकर बच्चों में वो चीजे प्रस्पित कर सकते हैं वैल्यूस को डेवलाप कर सकते हैं अपने व्योहार से अपने व यह कुछ लोग कह रहें कि हमको शिस्तो करते हैं लेके बेस्ट हो निमलें के लिए तो निश्वत रुप से हमको रिज़ पॉजिव में डेवागए. वही. So if you are trying the same thing over and over again, you will get the same result. Definitely, sir. किसी ने कहा है कि one indicator or one definition of confusion is doing the same thing again and again and expecting different results. All of it. मुद्व हु हुआ के सही को पैचान करके सही करने का काम करना है अगर हमें को सही पैचान में है हुआ सहे वग्यानिक हो ते जान संधान करते हैं और उनको अपना टा्स्कocurकाना होता है तो वह कही तरीके से उषपर करते हैं जब तक कि उनको अपना लग्ष प्राप्ति नहीं हो जाती है तो हम एक ही चीज को प्राप्त करने के लिए अपने फॉर्मूलास बदासा कि अपने काम करने के तरीके या हम अपने कोई भी बास समझाना चाहरे हैं बच्चों को तो हम अलग अलग बेसे समझाएं हमा करना पड़ेगा लेकिन उसके अंदर एक नबर पे तो हमको लक्ष की स्पश्टा होना जरूरी है कि अगर हम देखें कि हमारा लक्ष क्या है कहां पहौंचना है हमको और लक्ष का यह मतलब नहीं होता की एक चीजçar हो गई तो उसके बाद में फिर दूसरा कर लेंगे-फिर तीसरा कर लेंगे मैं लक्ष का होता है कि जहांपर हमको हमारा जो गंट तव्य है जहांपर पहुंच करके हम को continue करना है जी सर तो जहां पर पहुँच कर continue करना है वो स्थान जो है और उसको हम लोग ने एक तरह से परिभाशित किया है एक नंबर पे human being का जो लक्ष है वो निरंतर सुख समरिधी पुर्वक जीना है जी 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 सर जैसे हमारे जो गुरुजन थे उनने हमें जो समस्कार दिये थे और सर आज भी वो अगर हमें कहीं मिल जाते हैं तो अर्टमेटिक हमारा मतलब हाथ उनके चर्णों में पहुँच जाता है लेकिन सर आज के परिवेश में कुछ हैसा हो रहा है या हम कुछ हैसा दे नहीं पा रहे हैं कि बच्चा सामने भी जाता हुआ हमको नमस्ते भी नहीं करता है तो कहीं ना कहीं कमी हमारे में भी है कि हमको वह चीज़े डेवलप करना नहीं आ पा रही है कि वेल्यूस को हम कैसे अपने बच्चों में डालें वही तो वह जरूरी है कि हम लोग उसको उसका अध्यन करें जी अर बच्चा जो हैवो अगर श्रेश्ट को पहचान पाता है तो वह जरूर उसको express करेगा अगर वह देख पाता है कि कोई वेक्ति श्रेश्ट है तो फिर वह जरूर उसको पहचानेगा और उसके साथ में कुछ कारिक्रम बनाएगा लेकिन अगर उसको नहीं दिखता है कोई तो क्या करें वो अगर नहीं दिख रहा तो क्या करें सब्सक्राइब इसको एक्जांपल के रूप में ऐसे भी समसकते हैं कि हमारे क्लास में पंखा लगा हुआ है उसमें सारी चीज़ें हैं लेकिन वो उसमें अगर उनको चल नहीं चकता है ऐसे ही हम टीचर्स भी अगर उनको एक उलेक्रिसिटी मांगदश्र के रूप में प्रेरक के रूप में बन जाते हैं उनके लिए तो वेल्यूज उनके अंदर है लेकिन हमको उनको जागरत करना है वही तो यह बात हुई होगी दिन में कि हमारा जो शिक्षा संस्कार का जो काम है वो जो लेफ्ट साइड में लिखा है उस तरह से कर रहे हैं हम या राइट साइड में जो लिखा है उस तरह से कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं तो आप लोग चैट में लिख सकते हैं बाइं और का या दाइं और का या लेफ्ट राइट कुछ लिख सकते हैं या इसको लिख सकते हैं वन और जो लेफ्ट साइड में लिखा हुआ है इसको वन लिख सकते हैं और इसको टू लिख सकते हैं कि किस तरह से हमारा क्या वातावरण क्या है अभी लोग कह रहें कि हमारा वातावरण वन है वास्तप में वन है क्या चाहते तो वन है लेकिन ऐसा है कि ऐसा है कैसा है कैसा है कैसा हम यह नहीं पूछ रहें कैसा चाहते हैं सबी लोग लिख रहे हैं कि बहुत अच्छा है सिरफ एक व्यक्ति ने लिखा है कुछ लोगों ने लिखा एक दो तिन लोगों ने कि वास्तव में वन है कि वास्तव में टू है अभी अभी के स्थिती में लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम यह सही आंकलन है या गलत आंकलन है कि हमारा जो शिक्षा संस्कार का काम है वह यहां पर है राइट नाओ अभी काम पर हैं चाहते तो यहां पर हैं लेकिन आज किदर हैं अगर जहां पर भी हैं हम लोग यहां पर शिफ्ट हो जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा रमन जी लिख रहे हैं कि दो पर हैं चाहते तो एक हैं पर दो पर हैं अर्चना जी कि ने भी वही लिख्था हैं अ अलमास बेग जी ने भी लिखा है कि अभी तो दो पर हैं तो कोई बात नहीं दो पर हैं लेकिन अगर हमको यह दिख जाता है कि वह हम दो पर हैं तो हम करेंगे क्या वहीं बने रहेंगे या एक पर जाने का कुछ काम करेंगे तो यह बताईए कि अब दो पर जहां पर भी है वहां बने रहना चाहते हैं या एक पर शिफ्ट करना चाहते हैं एक पर जाने का प्रयास करेंगे रीना जी नहीं लिखा है और फिर नहीं लिखा नीट टू प्रिपेर लेसंस तो बिलकुल इस यहां से यहां जाने में बहुत सारा खून पतीना निकलेगा है कि नहीं अगर हमको यह दिख जाता है कि वास्तव में हम अभी आज यहां पर हैं और सिर्फ हमारा देश नहीं पूरा विश्ववी दर ही है तो अगर हम यहां से यहां पर और यह बड़ा कठिन काम है यह कोई बहुत असान काम नहीं है लेकिन यह बहुत सुखत काम है कठिन है पर सुखत है और हम लोगों सब के पास में अफसर है इस काम को करने का कि नहीं इस काम को करने का अफसर जो है यह हर घर में उपलब देह हर घर में उपलब दे पर जो यह कुछोवरी लिग गया बर ठीक है हर घर में उपलब दे तर माता-पिता को यह अफसर और अगर ग्रूप में देखें तो हर टीचर को उपलब दें हर शिक्षक को उपलब दें लेकिन करना तो पड़ेगा बहुत सारा काम तो करना पड़ेगा और जैसे मेटीरियल डेवलब करने का काम है वो तो करना पड़ेगा अगर अल्रेडी कुछ मेटीरियल उपलब्द है तो उसको यूज़ कर लेंगे कि समय के साथ चलना तो है समय के साथ क्या चलना है बताइए लखन जी समय किदर जा रहा है आपका समय किस ओर लेके जा रहा है अभी समाज को समय लेके जा रहा है या समाज मेशना हरा है आलो जी बताइए बहुत सारी एको आ रही है आपके उससे जी श्रद्धा गुपता जी आप बताइए समय तो पल प्रति पल बदलता ही रहता है लेकिन अगर हमारे में वैल्यूज है और हम उनको पीड़ी दर पीड़ी स्थानांत्रे तर रहे हैं अगर हमने एक इस्ट्रवेंट मी तयार किया है ऐसा कि जो नैतिक मुल्यों से भरा हुआ है तो वो गुणात्मक रूप से जैसे अगर बदलता रहेगा समय का कुछ नहीं है लेकिन अगर हम अपने वैल्यूस को निरंतर परिश्क्रत करते रहते हैं तो समय बहुत बड़ा मैटर नहीं रखता है वही अगर बच्चा शिक्षा में कितना टाइम लगा रहा है आपके साथ में जब बच्चा आपको जॉइन करता है तो लेड़ा से पांच साल का होता है जब वो पूरा करता है तो कितने साल का होता है तो कितने साल का होता है तो कितने साल का होता है तो आपके बास तेरा वर्ष है है कि नहीं स्कूल में आपके बास तेरा वर्ष है उसके बाद में फिर वो कोई अंजिनेरिंग या कोई मेडिसेंग या कोई फार्मिंग या कुछ भी और करता है तो पांच साल और लगा लेता है वहां पर, पांच से में भी साथ साल लगा लेता हूँ, तो यह बीस साल जो है उस बच्चे का, वो शिक्षा के लिए आर्पित है, शिक्षा प्राप्त करने के लिए, इसका आउटकम क्या होना चाहिए? मुझे लगता है कि जो प्राइमेरी और मेडिय लेवल पर बच्चा सीख और समझ लेता है, वो पूरा इस्तंब होता है उसके पूरे जीवन का, मतलब एक फांडिशन जो उसका अगर अच्छा हो गया नहीं हो अच्छी हो गई, और अगर उनमें ही अमने नहतिक मुल्यों को डाल दिया और सरम शब्दों से नहीं डाल सकते हैं, हम उनको ऐसा बनाएं, ऐसा अपने आचार विचार, विचार, विवहार, कारे कलाप से ऐसा कुछ उनके अंदर डालें, इसने प्रेम, आपस में सोहार्द की भावना, आपस में कुछ दूर करने की प्रयास करें, अबले कुल अपने बच्चों की तरह कि हमारे दोनों बच्चे लड़ गए, तो हम उनको कैसे रूप करना है, तो निश्यत रूप से वो, सर, आगे पूरा उनका भविश्य बहुत अच्छा बन जाएगा, भई, बिलकुल, तो इस काम को करना है हम क्या बताते हैं, प्रेम का भाव देते हैं या विरोध का भाव देते हैं? सबल नहीं हो पाता है, सर, कम्रोरी जो है, वो हरी के अंदर बनी है, तो हम लिटरेट तो बना दे रहे हैं उनको, पढ़ना लिखना आ गया, जोड़ना घटाना आ गया, है, जी सर, एजुकेटेट कर रहे हैं कि नहीं, इलकुल, सर, सही गलत के बीच में निश्ठा हो जाए कि भी हमको सही जीना है, और कैसा सही है, क्या सही है, वो भी हमको पता चल जाए, इसको शिक्षा कह रहे हैं, और यह वारा जो भाग है, उसको सल्सकार कह रहे हैं, जैसे कासरी हमने वैलूस पढ़ी है, कि इसने प्रेम, सम्मान, उसको हम कितना भी अच्छे से डिपाइन कर दें, बच्चों को परिभाशा हैं लिखवादें, कुछ भी कर दें, लेकिन जब तक उनके वहावाव विचार, व्योहार में नहीं आई हैं वो चीज़ें, तब यह बात हुई है, कि आदमी क्या जो मूल चाहना है, उसको पूरा करने के लिए तीन वस्तुओं की आवशक्ता है, एक समझ की आवशक्ता है, एक भाव की आवशक्ता है, संबंद में भाव, और एक आवशक्ता है सुविधा की, ठीक है ना? हम अपने को देख लें कि हमारे पास जो कुछ भी है, यह है की नहीं है, यह है की नहीं है, यह है की नहीं है, जो भी होगा, हम उसको दे सकते हैं, दूसरे को, तो अगर यह टीचर है, और यह स्टूडेंट है, तो आपके पास में जो कुछ भी होगा, वो आप दे सकते हैं, student को और आपके पास में जो कुछ भी है उसमें से कुछ percentage दे सकते हो क्योंकि उसका जो capacity है grant करने का उसको भी ध्यान में रखना होगा तो अगर आपके पास hundred चीजें हैं तो यह दस चीजें grant कर सकता है हम अपेक्षा करते हैं कि हमारे पास दस और यह 100 कर ले। ऐसा होता नहीं है। ऐसा ही होता है। समझें हैं आप। तो अभी की स्थिति में देख लें कि हमारे पर सुविधाएं तो बहुत हैं। हम सुविधा का काम कर सकते हैं लेकिन जब हम सुविधा देते हैं तो हमारी सुविधा घड़ जाती है। तो उस काम को हम बहुत करते ecc than you भाव हमार पस है की नीए वो देख लेए तो इसके पास भी पहुँचता नीह है और अगर यह है की नई है यह भी नहीं पहुँचता लेकिन अगर सीथी ऐसी हो जाए कि हम अपने को त्यार कर लें यह इसके और इसके तो फिर बच्चे को यह देने का काम खर सकेंगे यह भी होगा यह भी होगा क्यों कि अगर हमार पास नहीं है तो यहां से हम दे दी सकते हैं ये दे सकते हैं लकि तो कि मुलब देने की हावशकता भी दिए उसको सिर्फ त्यार करना है तो हमारे पास 20 स्वर्ष है ना कि बीस वर्ष है बच्चे के साथ में काम करने के लिए कि मान लेतें दस वर्ष है कि बीस वर्ष सब लोग रहते नहीं है कुछ ड्रॉप हो जाते हैं कुछ ठीक है ना अगर यह दस वर्ष में कि अगर हमको समझ में आता है कि ना हम दस वर्ष लगा करके समझने का काम कर लेते हैं अपना समझ को पूरा कर लेते हैं और फिर अगले दस वर्ष में कि हम दस बच्चों को यह दे देते हैं तो कितने वर्ष हो गए रस यहां पर दस यहां पर बीस वर्ष हो गए और अगले दस वर्ष में यह दस लोग जो हैं यह और दस लोगों को कर देते हैं कि तो कितने लोग हुए तो तो सौ वर्ष में कितने लोग हो जाएंगे यहां पर एक व्यक्ति त्यार हुआ यहां पर 10 लोग त्यार हुए इस 10 वर्ष में सौ साल में कितने लोग त्यार होंगे जो लोग मैट्स पढ़ाते हो बताएं कि अगर आपको दस दस वर्ष लगते हैं समझने में एक व्यक्ति को दस वर्ष लगते एक व्यक्ति जो है अगले दस वर्ष में दस लोगों को त्यार करें हां फरुग जी ने आंसर ठीक दिया है ने फिर गलत वो गया आपका आंसर पिर से गलत हो गया वन फॉजट ट्रॉट थीक है ठीक ठीकशाइन फिर अचोंगरोंस ठीक है फरुट जी अगरी है अज़रा असिफ के रहे हैं लौट अज़रा अद्धे लॉप एनर्जी कर्वर्ण कर्वर्ण के लिए करता है आदमी के लिए अपलाई करता है आदमी जो है वह चैतन्य इकाई है पॉर इंपल आप अगर किसी को समझने में सहयों करते हैं तो आपकी समझ घड़ जाती है क्या किमिस्ट्री पढ़ाते हैं मिफ्चों अगता इंप घड़ जाता है कि नहीं घड़ता हुई नहीं कहा सिंपल सी पार है जिसका और इशिंट कि यह रहे हैं यह तो अगर हम इस काम को बहुत अराम अराम से भी करते हैं तो इतने लोग हजार करोड लोग जो हैं वह समझदार हो सकते हैं सौ साल में तो इतना बड़ा काम भी नहीं है लेकिन इसका जो क्रक्स है वह यह है हम और आप हैं अगर हम इस काम को मेनत करके कर डालते हैं तब यह फिर बन सकता है यह जो सुनैरा सपना हम लोग सब देख रहे हैं लेकिन यह यह नहीं होता तो यह आगे नहीं चलेगी गारी रहे हैं कि मजबूत होता है जब समझ को शेयर करते हैं तो अपनी समझ Shink भी मजबूत होती है ठीक बात है समझ मजबूत होती है और कुछ फिजिक्स केमेश्ट्री पढ़ा रहे हैं तो वह भी मजबूत हो जाता है और कौन कह रहा है कि सम डाइलूशन में टेक प्लेस रीना जी कह रही है नहीं घटता ठीक बात है सुविधा जो है जो मैटीरियल है उसके लिए यह सब लौ अपलाई करता है कि आपने आपके पास कुछ किताबें आपने किताब दे दिया तो कम हो जाएगा वह सुविधा है लेकिन किताब में जो लिखा हुआ है अगर आपके पास में है वह टारी हो टो किसको आप कितने भी लोगों के साथ शेयर करें तो गरत है किताब घड़ सकता है वहitaire करने काली का काम है और आपको क्या लगता है जब आप शेयर करते हो तो आपको मज़ा आता है कि नहीं आता है पो ठीक लगता अगर बच्चा आपने जो समझाया उसको चिखाया आपने अप तो ज्यास तर सिखाते हैं समझाते समझाने का काम आप करना शुरू करेंगे जब भी किसी को कुछ समझ में आता है या उस कुछ सीक जाता है तो आपको कैसा लगता है यस वी फील गुड बहुत अच्छा लगता है यह ना राजेश कुमार जी बेग जी पुश्पा जी सब लोग कह रहे हैं मज़ा आता है भगवान दास जी यह ना बहुत अच्छा हमें बहुत अच्छा महसूस होता है आरती जी तो यह सुखत काम है यह जो काम है ना यह सुखत काम है यह वाला जो काम है यह तो सुखत काम हमको दिख गया लेकिन यह जो काम है यह जो बहुत मेनत का काम है यह जो हमवक है हमारा दस साल का होमवक्वाइए कम से कम दस साल का लेड़ेसे दस साल का होमवक्वाइए मज़े की बात यह यह भी सुखत है अब आप लोग बताईए कि आप लोगों ने जो भी कुछ इतने दो चार चौथा दिन है ना आज इसमें आप लोगों को कैसा लगा जो कुछ भी आपने मेनत किया होमवक करा जो कुछ भी सूचना है आपको मिली कैसा लगा आपको पारुप जी ने आपना अंगुठा दिखाया येस से लिए हम यह नहीं पूछ रहें कि आपको क्या करना अभी उसको सिंप्लिफाइ करना है और वह सब तो करना ही होगा बट आपको कैसा लगा आप जो है कम से कम खुश हो लो ना कि भी जो भी हुआ है वह अपने लिए उपकारी है उसके आगे जो करना उसको करेंगे बदलाव आया सोच में ना तो यह थीक है और यह बदलाव पा का जो कारण यह वरक्चॉप है यह आप में जो जाण्चपरक हुआ है वो है पाहर से कुछ आपको सूचना मिला वह बदलाव का कारण है यह आपके अंदर जो जाण्चपरक हुआ रिक्षह Ses से वर्क्शॉप का कॉंटेंट है या यह जो आपने खुद में जांच परक किया यह है में चीज क्या चीजे जी राजेश कुमार जी बताईए जो लोग तुलना कर रहे हैं उनको कुछ में हासल नहीं होने वाला अपने में जांच परक करेंगे तो कुछ होगा कि चार दिनट की जो फोफ हैं जो समझ में मझे आया है वह…? सब्सक्राइब निए जाते हैं जो कोंटेंट परोसा गया वो मुखे बात थी या आपने जो जांच परकी वो मुखे बात तो मैं यह समझ पाया हूं कि अगर हम स्वेम में परिवर्तन कर लें तो निश्चे थी काफी परिवर्तन और जो आज की मूल समस्या हैं जैसे हम देख रहे हैं हम सब लोग सत्य की और भागना चाहते हैं हम यह जानते हैं कि सत्य क्या है और फिर भी हम दिखावे का मुख़टा लगाए हुए हैं हम यह सब चीज समझ रहे हैं कि हमारे एक्जेक्ट जो अभी पोल कर रहे हैं इसमें हम लोगों जो जानकारी मिल रहे हैं तो हम 80% पर यह समझ पा रहे हैं कि हम सब लोग समझदार हैं और यह जानते हैं कि सत्य क्या है और हमें कैसे जीना है लेकिन फिर भी जो दिखावे का मुख़टा हमारे चेहरों पर लगा हुआ है उसके कारण कि हमारी जो पश्चमी सब्विता है और मीडिया की द्वारा जो हमें परोसा जा रहा है इन सभी के कारण जो भर में कलेश और बहुत सारी मनलव हमारे देश जी यह जो बाहर से आ रही है इंपुट ना ग्रेंट तो करी हम ही कर रहे हैं ना इसको को बाहर से आकर आपको फोर्स थोड़ी कर रहा है कि आप जो बाहर से आ रहे हैं इंपुट उसको अपने जीवर में उतार ही लें यह तो आपका चॉइस है और आपके पास फिल्टर नहीं है इसलिए आप जो भी मिलता है उसको ले ले लेते हैं अगर फिल्टर हो तो अपनी लेंगे अभी एक लेवल का फिल्टर तो है लेकिन उसको फाइन करना है और क्या कि यह जादातर लोग पर देख पा रहे हैं कि हमने जो खुद समझने का काम किया वह हमारे लिए महत्वपून था जो प्रस्ताव है अगर यह ठीक प्रस्ताव है तब तो यह काम जो है यह ठीक रहेगा काना यह थाय defital ला烟 करेंगे तो आपकी समझ बनेगी माड़े लेकिन यह प्रस्ताव अगर गलत है तब तो यह काम को-एक्सप्लोरर्ज हैं तो प्रस्ताब तो एक तरह से ठीक है और कई लोग कह रहे हैं इसको सिंप्लिफाइब करना है बच्चों के लिए और वो तो करना ही होगा लेकिन में चीज तो यह है कि हम इसके जांच परक्ष प्रॉपर्ली करें बच्चे को हम help करें जाजपरक करने के लिए मानने के लिए नहीं करें तो इसलिए पहले बाद जो रखा गया था वो यह रखा गया था कि माने नहीं जाजपरक करें अभी क्या हो रहा है यह जो मानने का काम है या फिर compare करने का काम है तुलना करने का जो काम है यह इससे काम नहीं चलेगा हमको अपने में जाच करना पड़ेगा और जाच की विदी बताई ती जाच परक करने की तो यह करेंगे प्रॉपरली करेंगे सीडियसली करेंगे तब जाकर के हमको कुछ समझ में आएगा अगर हम अपनी मनोस्तिति को देखेंगे तो एक्जामपल अगर हम आपसे पूछें कि मानव का क्या स्वरूप है मानव इस इकोल टू क्या तो कुछ लोग बोलेंगे शरीर है कुछ लोग बोलेंगे कि आत्मा है कुछ लोग बोलेंगे कुछ है कुछ है कुछ है कुछ है बहुत सारी चीज़ें है ना उसी तरह से अगर हम पूछें किसी से कि भी कैसा भुजन ठीक रहेगा सिंपल चीज़ें यह ना तो उसमें यह भी आता है कि भी बहुत टेस्टी होना चाहिए या पॉस्टिक होना चाहिए नर्चरिंग होना चाहिए और यह होना चाहिए वह होना चाहिए बहुत सारी चीजें तो हमारे मन में यह भी बैठा रहता है यह भी बैठा रहता है अगर हमको समझ में आता है तो फिर यह गायब हो जाता है, नर्चिरिंग एंड टेस्टी हो जाता है। उसी तरह से हमको अगर समझ में आता है कि मानव जो है वो मैं और शरीर के सहस्थित में हैं ऐसा है मानव के, तो यह सब गायब हो जाएगा यह सब जो और confusion है तो आपका मानस clear हो जाएगा अभी क्या है हमने सुन लिया हमने यह वी सुन लिया यह वी सुन लिया और बहुत सारी चीज़न इक तरह से हमारे मानस में रहता है तो समझ का मतलब होगा कि यह सब क्लियर हो जाए और जो सही है वही बचे जो भी सही है वह बचे तो यह काम को करना है इस काम को बहुत सारे नाम दिये गए है चित शुद्धी नाम दिया गया है समझ दिया गया है ऐसे करके बहुत सारे नाम दिये गए है बट करने का काम तो यह है कि भी हमको सही हो जाए कि बहुत सारी तरह करीके तरीके से बताया गया इसको जी राजेंदर सिंग ठाकुर जी बताइए ठीक है तो हम लोग के पास में अब करीब 20 मिनट बाकी है तो हम लोग यह देख पाते हैं कि जो वातावरन चाहिए बच्चे को अनुसरन से लेकर के अनुशासन तक जाने का और वहां से सुव अनुशासन तक जाने का वो एक सब्बंद का वातावरन उसको चाहिए और सही का प्रस्ताव उसके पास में हो तब जाकर के यह काम होने की संभावना बनती है नहीं तो वह मन मनमानी में ही जाता है और आज कल आप देख ही पा रहे होंगे कि बच्चा तो मनमानी करी रहा है लेकिन हमारी हालत भी वैसे ही कुछ है कि नहीं तो हम अपने को शिफ्ट कर लें यहां पर है तो इसी काम को हम लोग ने आज सेकेंड सेशन में इसकी बारे में बात हुई होगी अनुसरन अनुकरन इसको हम थोड़ा सा समप कर देते हैं कि बच्चा जो है या कोई भी अनुसरन से शुरू करता है बिना अपनी और से जोड़े घटाए जो कुछ भी देखता है उसको कॉपी करता हो इमिटेट करता हो जैसे कि आपकी जो भाषा है आपका बच्चा उस भाषा को कॉपी करके सीख लेता है इमिटेट करके सीख लेता है कि अनुकरन का मतलब यह है कि अपनी और से कुछ जोड़ता घटाता है जैसे कि आप बच्चे को साइकल चलाना सिखाते हैं आप यह तो नहीं बताते कि पहले लेफ्ट पैर्स को दबाओ फिर दूसरे को दबाओ फिर इतना प्रेशर लगाओ एक्सेटरा एक्सेटरा तो व को करना है और जो आप बताते हैं उसको क्या करना है क्या नहीं करना है उसको भी स्विकार लेता है और वैसा करने लगता है जो आप बताते हैं नहीं करना हो तो वह नहीं करता और वो चलता रहता है आगया पालं में वो चलता रहता है कि आप individual instructions देते हैं पानी लेकर आओ ले आता है पानी तो individual instructions को follow करने का और बेख करने का काम करता है और उसके बाद में जो stage आती है कि discipline की stage कि आपने एक set of instructions उसको दे दिया उसको भी फॉलो करता है वो लेकिन बेसिकली उसके पीछे यह रहता है कि हमको या तो पनिश्मेंट मिलेगी या फिर कुछ टॉफी वाफी इंसेंटिव मिलेगा तो डिसिप्लिन तक जाता है लेकिन उसका जो गंटव्य है वो यहां पर रुकना नहीं है इसको विवस्था को नियम को समझ कर अपने विवार को खुद तै करने की विवार को कारे को भागिदारी को यह स्वतनतर्ता चाहता है बचा तो अगर वह सही समझा है तो उसका प्रमान यही होगा कि वह सुख और सम्विद्धी को प्राप्त कर गया है और निरंतरता में उस वह सुख और सम्विद्ध हो गया है तो यहां तक पहुंचना चाहता है बच्चा सही करना चाहता है सही यहां तक पहुंचना चाहता है लेकिन शुरू इधर से करता है तो जब आपके स्कूल में बच्चा आता है तो वो इनी स्टेजिस में से कहीं पे होता है जो प्राइमरी के बच्चे हैं वो जादा तर यह पहली दो स्टेज में होंगे कुछ लोग यहां पे होंगे आजकल हम लोग बच्चों को बहुत बनाई देते हैं मार पीट करके यह जैसे भी तो मिडल का बच्चा हो सकता है कि वो इन स्टेजिस में हो कहीं पे तो जब जितनी जल्दी हो सके हम हमारा प्रयास तो यह रहे कि हम उसको स्वह अनुशासन तक पहुंचने में सहयोग करते हैं सि tätatि इसमें कोई प्रशूंट बठाइए ये जो स्टेज़िज हैं प्रॉसस तेप्स या स्टेज़िहां जो भी नाम देना है इसमें कोई प्रश्ण हो तो बताइए आप चैट में भी लिख सकते कर सकते हैं कभी कभी बच्चे पर इतने नियम थोपे जाते हैं उसका पूरा बच्पन ही खराब तो इसलिए उसके उपर बहुत सारे जो बाहर के जो अस्विकार नियम है वह थोपना गल्प है मानव कृट्च नियम है ना वह जरूरी नहीं कि वह विवस्था के अनुरूप हो लेकिन जो प्राकृतिक नियम है या बौधिक नियम है है वह तो उसको बताना ठीकिया है हम जो मानव कृत नियम जिसको हम नियम कह रहे हैं नहीं नियम वह वह मानिताएं हैं तो हम मानिताएं ठोपते रहते हैं लोगों को पर इसमें कोई प्रशन हो तो बताएं नियम को कभी थोपा नहीं जाता नियम तो समझ में आता है या नहीं समझ में आता है ठोपा तो मानिताएं जाती है जैसे बच्चा जो है वह सुभाविक रूप से किसी भी दूसरे बच्चे के साथ में खेलने का निर्ने ले पाता है भले यह आपकी मेड का बच्चा हो आप ही उसको रोकते हैं उस काम को करने से तो आपकी जो मानिता है कि जो मेड का बच्चा है यह हमारे स्टैंडर्ड का नहीं है तो इसलिए इसके साथ मत खेलो यह मानिता है यह आप थोकते हैं या बच्चा अपने आप उसको अपने में स्विकारता है वो आप इसको नियम दानाम दे सकते हैं लेकिन है तो मानिता हमारे घर का नियम ऐसा है कि यह मेड के बच्चे से नहीं खेला जाएगा जबकि नियम देखेंगे तो अगर हमारा भाव एक स्विक्रित भाव है तो हम सुखी रहते हैं इतना सिंपल नियम है एक बौधिक नियम है यह कि जब हमें सही भाव होता है तो हम हम सुखी रहते हैं यह एक नियम है उसी तरह से प्रक्रितिक में प्रक्रिति में भी बहुत सारे नियम है जिसको फिजिक्स में पढ़ाते हैं यह ना कि उसी तरह से बायोलोजी में जो नियम बढ़ाते हैं कि वे आप बीच को डालोगे जमीन में और उसको पानी दोगे और यह सब करोगे तब जाकर के कि दस दिन में उसका अंकरन होगा और उसके बाद में फिर उतने दिन के बाद में फिर उसका एक पौदा बनेगा और इतने दिन के बाद में फिर उसका ब्रिक्ष बनेगा और फिर इतने दिन के बाद में फल आएगा उसमें यह ना यह भी एक नियम है यह तो समझने पड़े तो लोग जो हैं वो आज बीच डालेंगे और कल को पाइए प्फल किदर है एक हमने तो आम का बीच डाला था कल अब किदर गया वह आम क्यों निकला अभी तक कि नहीं इना कि बड़े उताबले होते हैं लोग जो हमने कल को कोर्ष शुरू कर दिया अब सब लोग समझदार हो जाएंगे हैं कि 10 साल तो लगेंगे उसमें अगर बीच ठीक होगा तब अगर भी ठीक नहीं था तब आम का पेड़ निकलेगा और फल निकलेगा वह कुछ और हीनिकलेगा कुछ विश्रद्धा जी बताईए जी सर, जिससे आप में बीज की बात करिये हैं, तो मैं भी कहना चाहते हूं कि किसी भी बीज में कितना बड़ा व्रेक्ष बनने की संभावना हैं, यह हम नहीं कह सकते हैं, बश्रते उसको उसके अनुकूल जमीन, उसका पोशन मिल जाए, उसकी सर्रक्ष मिल जाए, तो वो कि इतना बड़ा व्रेक्ष बन सकता है, उसको भी नहीं पता, इसी तरह से हरे पता नहीं, मतलब वो तो उसकी जो वातावरन है, उसके उपर निर्भर करता है, और आदमी के लिए भी जो वातावरन है, यही उसके लिए आहार है, यही उसके लिए उचित है, अगर हम इसकी ज हुम बग करनी तो यह करेंगे और वो करेंगे नहीं करोगे तो यह करेंगे पर पिटोगी इस तरह का बातारण देंगे तो फिलेगा नहीं इस बीच कितना बी patch रूप से नहीं वो फल्फूल सकता है ऐसे बच्चे होते हैं उनके अपार संभावना है अब उनको कैसी कैसा माहौल मिल रहा है अपने परिवेश में अपने घर में परिवार में वह एक अलग मैटर है बट एक शिच्छक के रूप में अगर हम उसको प्रेड़ना और देते रहें तो एक कमजोर बच्चा भी क्या कुछ कर सकता है यह हम कह नहीं सकते इसकी संभावना अपार है तो यह बात हुए जब सम्मान की चर्चा हुई थी तो सभी बच्चों में पोटेंशल सेम है तो थीक से लिखनी राम अरक पेंट जो है यह सेम पोटेंशल एक ही संभावना है हर बच्चे में सेम पोटेंशल है आपके पास में बहुत सारे उधारण है आपने जरूर सुनाओगा उंगली माल का उधारण सुनाया अपने नाम की नहीं उसी तरह से कालिदास जी का उधारण सुना होगा आपने तो हर व्यक्ति में सेम पोटेंशल है लेकिन उसको एक सही वातावरन मिल जाए सही शिक्षा संसकार का प्रस्ताव मिल जाए उसको अच्छे टीचर मिल जाए तो जैसे उंगली माल का उधारण है उसमें कौन से टीचर मिले थे उनको कोई बता सकता है चैट में लिख सकते हैं बिलकुल रमन कुमार जी ने सही आनसर दिया है रीना जी ने सब लोग मतलब वो तो जानते हैं बहुत सिंपल उधारन है तो हमको कैसा होना है तो हमको भी एक अच्छा टीचर होने की संभावना है तो हम भी और सबसे जो बदमाश बच्चे होते हैं ना कि उनमें उर्जा बहुत होती है कि अगर उसको सही दिशाद मिल जाए तो बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन हमको पहचानना होगा है हमको यह कम से कम यह देखना होगा कि हर बच्चे में एक सा पोटेंशल है हुआ है हम भेद करते रहते हैं यह बच्चे जो हैं यह अच्छे बच्चे हैं यह वाले पूर बैच के बच्चे हैं एक्सेटरा है कि अगर हम भेद करना बंद कर दें जो कि हमारे हात में हैं हम उनको संबंद का वातावरण दें तो उनका विकास होना निश्चित है जी भगवान दास ची बताइए अब अपने बास में दस मिनट बागी हैं को एक दो चीजे और बतानी है ठीक है तो इसमें सबको यह ध्यान में आ गया होगा इसको समझने का काम करें यह आखरी स्लाइड है हमारे क्या त्यारी की ज़र्वत है हमारी क्या त्यारी हो जिस रूम में भगवान दास यह हैं उनका माइक भी ओन है और पहां पर स्टीकर भी कुछ लगा हुआ है तो यह त्याय हुआ था कि जो भी व्यक्ति रखेंगे वो थोड़ा उस रूम से भार जाकर रखना पड़ेगा अभी अपने पास में करीब साथ आट मिनट बार की हैं तो अपनी क्या त्यारी की ज़र्वत है हम एज टीचर कब सक्सेस्फुल होंगे और अभी का हमारी क्या स्टेटस है क्या हालत है वो आप बिलकुल अपने लिए रखें हमारा कहां पहुंचना है है वो बताएं जरूर लेकिन हम अभी कहां पर है जो लोग बताना चाहें जरूर बताएं लेकिन आपको पता है कि आप कहां पर है कहां पहुंचना है वो बहुत सिंपल है कि हमको यहां तक पहुंचना है अगर हमारा जो जीना है वो इस प्रकार है तो हम बेस्ट टीचर कह स सकते अपने आपको कि अच्छा टीचर हो ऐसा होगा जो स्वहनुशासित हो सुखी हो सम्विध्ध हो एक्सिलेंट हो कि प्रेम का भाव से यूप्त हो प्रेम और करुणा के भाव से यूप्त हो लेकिन अभी हम कहां पर हैं उसको देख लें और पिर जहां पर भी हम हैं वहां से यहां तक पहुंचने का कुछ काम करना शुरू करें ना कि अ कि अ कि मताइए कि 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 आति जैन जी बताइए कि आपका हैंड रेज्ट है कि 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 हलो जी आति जी आपके आवाज आ रही है नमस्ति सर्जी मैं के रहें हूँ अभी एक तरफ से हम सोचे जैसे हम प्राइमरी के स्टूडेंट रेते हैं तो अभी मुझे एसा एसा हो रहा कि अभी हम स्टूडेंट चलिए जरूदे जब हम स्टूडेंशम अनुसाष cinnamon करेंगे जब हम अपने बच्चों को संसकार दे सकते और उने को यहिए लाक ला सकते पर उसमें एक स्टुडेंट एसा था कि जो एना पड़ता नहीं था वाकि हर काम में आगे रेता था लेकिन वशर्त यह है कि सब बच्चे उसकी उड़ाते थे कि यह तो ऐसा है काम नहीं करता है पड़ाई नहीं करता है बाकि सम्में रेता है जब टेंद क्लास का रिजर्ट वो भोई बच्चा जो काम करता था पड़ाई दे करता था राइटिंग उसकी अच्छी थी लेकिन वोई बच्चा आगे निकल गया वागी चुशो उसकी हसी उड़ाते थे क्योग fifth तो तो यह को करते आगे निकल गया है तो जो बच्चे जो पड़ते थे जो अचि टहुंदे तो पीछे पीछे मेरे मसह कैवे है कि एक्षव तो अच्छे संसकार सकता है घर के जो संसकार रए देता है भो संसकार बच्चे इसको अच्छी तरह तो मेरे लगते टियता है कि और अनुशासन स्वाइनुशाशन करने की मेरे को जरूरत है तो में देऊंगी तो आरम से मेरे बच्चे जिसको पढ़ा रही हूं वह आगे अच्छी तरह से बढ़ पाएंगे बिल्कुल बहुत बहुत शुब कामड़ा है आपको आथी जी बच्चों के लिए भी बहुत स क्षाटरीक से करते हैं तो हमको पता चलता है कि हम कहां पर हैं है और हमको आगे क्या करना है तो इसलिए हम लोग तो हर रोज दो घंटा तो लगाते हैं साड़े-पांच बज़े से साड़े-साथ बज़े तक यहां तक पहुंच जाएं हम भी पहुंच जाएं ताके हम समाज में कुछ शार्थक कर पाएं वो थर्ड प्रियोर्टी का काम है पहली प्रियोर्टी का काम है कि भी हम पुद तो अपने आराम में आएं लिए सब करते रहते हैं तो पिर कहां से बाहर का काम होगा पैसा तो मिल जाएगा आपको लेकिन सुख नहीं मिलेगा जौब मिल गया तो पैसा तो चलो आ जाएगा उससे आप सुविदा भी खरीच सकते हैं लेकिन सुख मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा आप अपने बच्चे को सुखी कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे तो यह तो क्वेश्चनेबल है ना तो इस काम को अगर हम लोग निश्ठा से करते हैं तो निश्चित गती होगी बिल्कुल निश्चित गती होगी और अलमास बेग जी कह रहे हैं कि नो वर्क किस बिंग डन इन दे फिल्ड ऑफ डेवलपिंग मॉरल वैल्यूज यह तो थोड़ा अंडर एवैल्यूएशन है लेकिन जितना प्रवेसिबली करना चाहिए इस काम को उतना नहीं हो रहा है मंता जी ने लिखा है हैं डिसेप्लेन पे हैं हम खुद की अगर स्थिति देखे तो हम डिसेप्लेन पे हैं यह बात बहुत अठीक आपने अपना अंकलन किया मंता जी और आप चाहती है कि अब सेल्फ डिसेप्लेन तक पहुंच जाएं तो उसके लिए थोड़ा सा काम और करना होगा कि इस काम को करा जा सकता है मज़े की बात यह कि इस काम को किया जा सकता है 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 तो इतना है भगवान दाशी अगर आप रूम के बाहर है तो जरूर्ट बताईए कि अन्म्यूट करके बाहर मतलब अन्मस्ते चाहता था कि जैसे अभी तक का जो अन्वाव है सिक्षा के चेत्र में उसमें मैंने पढ़ा है कि बच्चे का जो माइंड डेवलाप होता है तीन वर्स की अवस्था तक बहुत अधिक्ति ब्रगति से होता है जी और इस तीन बर सब्सक्राइब करता है जरूरी नहीं है लेकिन अभी जो तीन साल का बच्चा है ना वह प्रिप्सक्राइब कराना चाहिए तक में इन साल का जो बच्चा है यहां तक मैं मानता हो मैं जाना चाहता है क्या जो वहस्था आती है क्या जो भी है तो उन में जो फॉलो करने के लिए जो चीजें दी जाती है कि या उनको बच्चे के माइंड के माइंड के जो करना चाहता है वो तो बहुत कुछ मानेता के वश करना चाहता है लेकिन सही क्या है वो पहचानना जरूरी है तो हमको अपनी शिक्षा में जो छोटी क्लास है यहां पर जो है क्या करना है क्या नहीं करना है यह सब बताना पड़ेगा उनको करता है और यहां पर जो है उसको एक्स्प्लोर करने के लिए बताना पड़ेगा जी तो यह यह जो काम है ना यह बहुत जिम्हेदारी का काम है कि हम उसको क्या बता रहे हैं और हम खुद कर रहे हैं कि नहीं कि अब पिता जी कहते हैं कि वह जो है वह जो रम बॉटल रखी है वह लाकर देदो लेकिन तुम मत पीना अब वह जब उसका शरीर चोटा है तब तो चलो मान लेता उसकाम को लेकिन आगे जा करके तो वह करता ही है ना तो इसलिए जो मनमानी है ना यह बच्चे में बहुत ही जल्दी बढ़ जाती है आपका दो साल का बच्चा भी मनमानी करने लगता है यह बहुत ही जल्दी हो जा रहा है क्यूंकि जो वातावरन है वह इस तरह का वातावरन है इस तरह का कि बच्चा दूत्रे को भी देखता है हमारे माता पिता लड़ते जगड़ते हैं अब खुद सुकी तो लगते निए जो हमको बता रहे हैं हम भी वहीं पहुंच जाएंगे मैं एक लिए तो वहीं हम क्या करें तो अपना लगाता हां मनमानी का से सिर्फ मतलव एक हम अपना वाल मा लगा रहे हैं पूछ आपका फार्मुला आम ने छोड़ दिया है आप खुद तो शुकी है नहीं में यह तो हम आपका फार्मुला लेकर के करेंगे क्या हमको तो जबरदस्ती स्कूल जाना पड़ता है इसलिए चले जाते हैं आप ही बोलते हो कि इनके पैर चुओ और यह करो और वह कर लेते हैं क्योंकि हमारा शरीर छोटा नहीं तो मार पिटा ही हो जाएगी लेकिन इसको करके हम सुखी है या नहीं है या पूछते ही नहीं हो हमसे कभी भी तो इसलिए जब भी उसको अफसर मिलता है तो वह मनमानी पर उतराता है और मनमानी पूरवक जीकर कोई सुखी होता नहीं है मिस्ति है थो इसलिए जितना भी समय लखा ले उसमें राइट साइज में तो निकलना तो कुछ है नहीं इस में से कि तो जितनी जल्दी हम शेफ्ट हो सकते हैं और अपने स्कूल को कर सकते हैं अपने घर को सवह कर सकते हैं उतरा अच्छा है कि यह बात ध्यान में आ रही है कि आकलन को सही आकलन करना पड़ेगा हम अपना बहुत सारा ओवर एवैलियेशन करके बैठे रहते हैं हम अगर अपना राइट एवैलियेशन करेंगे तो हमको पता चलेगा हम कहां पे हैं और एक आक का स्क्रेइट क्या हो सकता है उसको कर पाएंगे अगर हम अपना ओण करते हैं तो नियम्कों अ और अगर दिखता यह नहीं तो फिर हम कुछ कदे भी नहीं है हैं एल्कुरी स्थिति क्या है उसको आकलन खर लेंगे बहुत थोड़ी सी चीजे और हम भी कोई मुवी को देख करके हैं उसकी जो ठ्रसपने बेरे हैं और ने वह आपको कर लिया कर लिया तो हम जालने चाइच को अब है और वह आपकी वह पुड़ कोन कि यह एक अब भी कर लें उसको वो तो यह इधर ही है तो हमको तो यह दिख जाए कि हम कहां पर है इससे निराश होने की बिल्कुल आवशक्ता नहीं है लेकिन इससे next step क्या हो सकता है वो उसकी clarity बनेगी अगर हमको next step नहीं पता कि यहां से कहां जहां पर भी हैं हम वहां से next करना क्या है कि अगर हमको यह नहीं पता इसका उत्तर तब तो मान लेते हैं कि हम तो पहुंच गए हैं हमको तो कुछ करने की जड़त नहीं है कि अब हम लोग इसको क्लोस कर सकते हैं कि हमको पहुंचना तो यहां पर है हर बच्चा यहां पहुंचना चाहता है हर वक्ति यहां पहुंचना चाहता है और हमारे पास पूरा अफसर है कांटेंट है प्रासेस है यह ना सिर्फ हमको उस पर मेंथ करने की जड़त है तो हम जहां पर भी हैं हम नेक्स टेप नेक्स टेप नेक्स टेप यहां पहुंच सकते हैं और इस काम को करने के लिए हमको 10 साल लगे गए अगर हम मेहनत करते तो 10 साल में जहां पर भी हम यहां तो पहुंचबते हैं बशक हम मेहनत करें सही दिशा में मेहनत करें तो सब को बहुत बहुत शुब कामना है अब